अलो दोस्तों मैं आफ सिकाऊंगी जूट से डोर्मेट दोस्तों मैं जूट कराब हो यह फटे बाने कप्रों से भी बना सकती है अगर बट आप बहा हम जूट अथे भाठाब है किस तरह से बनासकती है बूह देखें यह जूट ले लिये इस तरह से इसको निकाल लेंगे यह देखें तीन हमने इस तरह से निकाल लिये और यहां पर इस तरह से हम नॉट लगते देखेंगे अब इसको हम बुनना इस्टाट करेंगे इस तरह से बुनते जाएंगे यह देखें इसी तरह से बनानी है इसको चोटी को हमने चोटी बना ली है और यह हमने इस पर हमने कलर किया है तो कलर वाला यह हमने बनाई है बनेगी इसी तरह से जिस तरह से यह बनाई है और आपके पास अगर यह नहीं है तो यह फटे पुराने कपड़ों से चोटी बना के आप बना सकती है तो इनसे भी बहुत सुंदल लगेगा वह हमारे पास पड़ी हुई थी तो एस्टरा तो मैंने उससे बनाना शिका हुए यह देखे इस तरह से इस में हम नोट लगा लेंगे और इस तरह से चोटी बनाती है यह पटे पुराने कपड़ों से भी बना सकती है इस तरह यह देखो अब हम इसको बनाना इस्टाट करें अगर कप्ड़े से बना रहे हैं तब भी इसी तरह से बनेगी या जूट से बना रहे हैं इसी तरह से गुमाएंगे इस चोटी को इस तरह से इस तरह से गुमानी है इस चोटी को सीधा करना है ऐसा मत कर लीजेगा नहीं तो अच्छी नहीं आएगी इस पर सपाई सकता आप्जी मत करना हैं बना रहे हैं झाएगी सीधा करनी तरह से नहीं है ए underm ह्लाएम गुमानी है इस तरह से, आप इस तरह से भी सिर सकती है, अगर पटे पुराने कप्डे की बनाएंगे, कप्डी इसी तरह से लेंगी, काई, इसको खathon कहती है, विलकुल हूँ, फोन आप द्यायर नियुक्ती है. ऐस तरह से इसके राउंड लगाने है, मैं तिक है वे हमदे तीन राउंड लगे हैं एक, दो, तीन, तो तीन राउंड लगाने के बाद इसी तरह से मैं 16 राउंड लगाऊंगे, इसी तरह से सिलती जाऊँगी और एक और तरीका है, आपको अगर जल्ली बनाना हो, तो इस तरह से दो राउंड हम इस तरह से कुमा लएंगे, यह देखें, और यहां से सुई डाल इस तरह से उपर वाले को इसमें दागा भी नहीं पता चलेगा और आपकी इस तरह से शिलती भी जाएंगे इस तरह से दो दो राउंड लगाते हुए इस तरह से भी शिल सकते हुए तो मैं सिल लेती हूँ 16 राउंड लगाने के बाद मैं आपको दिखाते हुए यह देखो मैंने 16 राउंड लगा लिये हैं एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चौदे, पंद्रे और यह सोल है आप इसकी लंबाई भी नाप ले यह देखें 15 सेंटीमीटर और इधर से भी देखें 15 तो 30 सेंटीमीटर यहां से लेके यहां तक 30 सेंटीमीटर हो लेगा यह देखें इसको बनाने के बाद हम इसका कलर चैंड कर देंगे तो यह वाला हम कलर इसमें लगाएंगे तो यहां पर हम इसको इस तरह से पूरा रांड लगाएंगे इसी कलर का एक रांड लगाने के बाद में आपको दिखा रहें यह देखो एक रांड में ने यह लगा लिया है अब देखें आगे की डिजाइन किस तरह से पढ़ेगी इसमें यह देखें यहां से आम नापेंगे इसके इसे और 5 cm इसको इसकर ऐसे इस तरह से यह देखें इसकी लमबाई है 5 cm इसकी चोड़ाई भी है पाँची सेंटीमिटर गखें यह देखो एक राउंड अमने पूरा इसके लगा लिया है पीले का अब देखें आगे के हम बिजाइन बनाएंगे तो यह देखें इस तरह से हम नापेंगे इसको 5 cm यहां से इस तरह से करेंगे तो पाचई सेंटी मीटर हम बीच में रखेंगे यह देखें फिर इसी तरह से हम यहां पर गुमाएंगे इस तरह से अब यह देखें अब यहां पे हम सुई से सिल देंगे इस तरह से हम फिर से 5-6 cm पे इसको इस तरह से गुमा लेंगे और इधर भी सिल देंगे है कि यहां पकका कर देंगे कि यूँ हमें यहांसे दागा टोनना noting इस तरह से यहां मेरा पक का हो गया और इधर से फिर सी तरह से हम यह डिजैन बना दें कि तो यह डिजैन में आज पास बना लेती हूं घ्राप दिखा लुग जिए देखो मैंने आ इस तरह से हमें यहां पर भी शिलना है, ताकि यह डिजाइन एकदम से सीडी हो सके, यह देखें, थोड़ी हम इस तरह से सिलेंगे, यहां पर एक और यहां पर थोड़ी दूरी पर दो दो टाकि लगाने हैं, अब इसी तरह से हम इसमें देखें, यहां पर इस तरह से, फिर यहां पर इस तरह से, तो पूरा यह राउंड कम्प्लीट करना है, इसी तरह से डिजाइन को टाक देऊए, इस तरह से, तो मैं टाक लेती हूँ, फिर आपको आंगे का लिखा, यह देखो हमने डिजाइन कम्प है करना यहां से दक्ते इसमें भारे कि बनाना देखे? फिर धस्ते हम इसी तरह से इए इस became लगा जाएंगे और है tarrag ऑसके उपर क्यून डिजाइन बनानी है फिर ऊपर से हमें यह जोडारां लगाने और इस तरह पर उसके बाद ये देखें, यह इस ला इपना है यह ऊजेस tái já ने लो आया है फिर ज़ीजिगाउन करतीया auf Crea फिर उपर देखें, उपर हमने ये 16 राउंड लगाई हुए, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चौदे, पंद्रे, 16, तो 16 राउंड हमने उपर के लिए लगा के फिर कम्प्लीट कर लिया है इसको.